हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है नॉलेज ऑल अबाउट के इस वीडियो में। मैं हूं श्रवण पटवा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे कि IRCTC का यूज़र आईडी एंड पासवर्ड भूल जाने पर न्यू पासवर्ड कैसे बनाएंगे। पूरी जानकारी मोबाइल और कंप्यूटर के माध्यम से कैसे कर सकते हैं यह बताने वाला हूं। दोस्तों, आप सभी ने थंबनेल पर देख ही लिया होगा कि IRCTC का यूज़र आईडी एंड पासवर्ड भूल जाते हैं तो किस तरह रिकवर कर पाएंगे। IRCTC train ticket book करने के लिए एक यूज़र आईडी देता है, जिसके माध्यम से ही Train Ticket book होता है। IRCTC का अकाउंट बनाने के समय जो आपने email id दिए थे उसको सबसे पहले अपने मोबाइल और कंप्यूटर पर लॉगिन कर ले। इसके साथ ही मैं आपको आगे का प्रोसीजर करके दिखा रहा हूं किस तरह आप IRCTC का यूज़र आईडी एंड पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल और कंप्यूटर में ब्राउज़र को ओपन करने के बाद गूगल के सर्च बॉक्स में IRCTC open type करना है। टाइप करने के बाद आपको एंटर बटन प्रेस करना है। एंटर बटन प्रेस करने के बाद आप टॉप में ही देखेंगे कि IRCTC next generation e ticketing system का इंटरफेस दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, आप आसानी से वहां एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पे एक अलर्ट मैसेज शो करेगा, उसको आपको ओके कर देना है। और राइट हैंड साइड के टॉप में जो चार लाइनिंग लाइनिंग आपको दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन इंटरफेस दिखाई देगा। लॉगिन इंटरफेस में जाने के बाद आपको जो है इस तरह लॉगिन का इंटरफेस दिखाई देगा, जो जिसमें आपको ऊपर में यूज़र नेम के साइड में जो फॉरगेट यूज़र आईडी शो कर रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। यूज़र आईडी पे क्लिक करने के बाद आप फॉरगेट यूज़र आईडी, आपको इसमें email id एंटर करना है जो आपने रजिस्ट्रेशन के समय email id दिए थे उसको एंटर करना है। साथ ही date of birth एंटर करना है। उसके बाद इस कैप्चर कोड को यहाँ एंटर करने के बाद सबमिट बटन पे क्लिक करना है। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि फॉरगेट यूज़र आईडी का यहाँ दिखाई दे रहा है। Your user ID has been sent to your registered email ID. जो आपका email आईडी रजिस्ट्रेशन के समय प्रयोग हुआ था उस पर आपको एक ईमेल गया होगा।
उसे, उसको देखने के लिए आप अपने email आईडी को लॉगिन करके रखें पहले से और आप अपने मेल आईडी को चेक करें। इस प्रकार आप देखेंगे कि टिकट एडमिन के नाम से आपको एक मेल आया होगा। इस तरह dear customer your user ID is a, आपको यूज़र आईडी यहाँ पे रेड कलर पे शो करेगा। साथ ही जो यूज़र आईडी आपको दिखाई दे रहा है उसके माध्यम से ही आप IRCTC पर सभी ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। साथ ही यह यूज़र आईडी नहीं बदल सकते। आप इस यूज़र आईडी के माध्यम से एक महीने में छः Train Ticket कर पाएंगे। दोस्तों, आप सभी जो Train Ticket करते हैं उसमें एक ही टिकट में एक साथ छः यात्री का टिकट कर सकते हैं। इससे फ़ायदा यह होगा कि जो सत्रह रुपये कुछ पैसे ज़्यादा लगते हैं वह एक ही टिकट में लगेगा। यदि एक साथ छः लोग सफ़र कर रहे हैं तो एक ही टिकट में आप लोगों का टिकट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि you can now make up to six rail reservation up to a maximum of six passenger per ticket in one calendar month. इस प्रकार आपका जो है यहाँ पे यूज़र आईडी मिल प्राप्त हो चुका है। अब आपको पासवर्ड कैसे फॉरगेट करना है यह बताने वाला हूँ। फिर से आपको राइट हैंड साइड के टॉप में जो चार लाइन लाइन दिखा रहे हैं उस पर लॉगिन बटन पे जाना है। लॉगिन बटन पे जाने के बाद जो है आपको फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। पहले हम फॉरगेट यूज़र आईडी किए थे, अब हमको फॉरगेट पासवर्ड करना पासवर्ड करना है। फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद आपको जो IRCT user ID, जो अभी हम लोग यूज़र आईडी मिला उस यूज़र आईडी को यहाँ डालना है। उसके बाद आपका date of birth डालना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चर कोड डालना है, ये जो कैप्चर कोड शो कर रहा है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो इस तरह मैं करके आपको दिखला रहा हूँ। दोस्तों, यहाँ पे जो आपको date of birth एंटर करना है उसको कैलेंडर फॉर्मेट में ही एंटर करना है। एंटर करने के बाद इसमें user ID, date of birth और कैप्चर कोड को एंटर करने के बाद आपको जो है नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। इस तरह आपको जो है forget password verification code is send to your registered email ID, आपका email ID and mobile, mobile का लास्ट थ्री डिजिट यहाँ पे शो करेगा। वहाँ पे आपको ओटीपी एंटर करना है। उसके बाद न्यू पासवर्ड बनाना है और न्यू पासवर्ड बनाने कंफर्म पासवर्ड और इस कैप्चर कोड को डालने के बाद अपडेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ पे मिनिमम एक कैरेक्टर एंड मैक्सिमम पंद्रह कैरेक्टर का पासवर्ड आप बना सकते हैं। पासवर्ड बनाने के लिए आप अपने नाम का first letter capital and small letter का उपयोग करें। उसके बाद and special character at the rate का प्रयोग कर सकते हैं। उसके साथ ही आप नंबरिक कीबोर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके द्वारा जो है आपका एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बन जाएगा। तो इसी तरह आपको करने के बाद जो है अपडेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। यहाँ पे ओटीपी एंटर करने के लिए आपके पास मोबाइल पे ओटीपी और ईमेल पे ओटीपी आया होगा, उसको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप इस तरह देख सकते हैं कि फॉरगेट पासवर्ड यहाँ ग्रीन कलर में शो कर रहा है। Congratulation, your password has been updated successfully, please click for login. यहाँ पे आपका जो है पासवर्ड सक्सेसफुल अपडेट हो गया है। अब यहाँ पे लॉगिन कर लॉगिन बटन पे क्लिक करके आपने जो नया पासवर्ड बनाए हैं, आपका यूज़र नेम फॉरगेट हो चुका है, प्राप्त हो चुका है, साथ ही पासवर्ड भी हो गया है। अब यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड और यहाँ पे कैप्चर कोड डालने के बाद साइन इन बटन पे क्लिक करके आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आप आसानी से अपना ट्रेन का टिकट रिजर्वेशन कर सकते हैं। दोस्तों, जो जानकारी मैं आपको बताया कि यूज़र नेम और पासवर्ड कैसे फॉरगेट करना है, उसको आप सभी IRCTC rail connect apps पर भी इसी तरह कर पाएंगे। सबसे पहले मोबाइल के प्ले स्टोर से IRCTC rail connected apps download करना है। उसके बाद आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको इंस्टॉलेट की पूरी प्रक्रिया से गुजरना है। गुजरने के बाद आप जब ऐप्स को ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। इसमें आपको जो है लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। यहाँ इस तरह लॉगिन राइट हैंड साइड के टॉप में आप देख रहे हैं कि लॉगिन बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस ऐप्स का दिखाई देगा। उसमें आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि फॉरगेट यूज़र नेम पासवर्ड लिखा आ रहा है। इसमें आपको सबसे पहले यूज़र नेम फॉरगेट करना है तो यूज़र नेम और पासवर्ड फॉरगेट करना है तो पासवर्ड पे क्लिक करना है। तो इस तरह जो प्रोसीजर आप मैंने आपको पहले बताया आप ऐप्स पे भी कर सकते हैं। यह IRCTC का न्यू ऐप्स है, तो यहाँ से भी आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड आसानी से फॉरगेट कर सकते हैं। प्रक्रिया वही रहेगा। मोबाइल के माध्यम से करने के लिए आप अपने मोबाइल के गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद राइट हैंड साइड के टॉप में जो तीन यहाँ पे डॉट डॉट बटन दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको जो है एड टू होम स्क्रीन के नीचे डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद आपका पेज अच्छी तरह से ओपन होगा और आप उसको जूम करके अच्छी तरह से देख पाएंगे। साथ ही दोस्तों, आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं दोस्तों के साथ शेयर करें। बेल आइकन को भी दबा लें ताकि इसी तरह की हर टेक्निकल जानकारी आप तक जल्द मिलती रहे। IRCTC का login ID and password forget का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और IRCTC में अकाउंट और Train Ticket kaise करते हैं इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते ही ए, मिलते हैं एक अलग वीडियो में अलग टॉपिक के साथ। Thanks for watching. धन्यवाद।